चतुर लोमड़ी को सिखाया सबक। कोरबा नाम का एक जंगल होता है। उस जंगल में हर तरह के जानवर रहते हैं। कुछ जानवर बड़े ही खूंखार तो कुछ जानवर आलसी भी होते हैं, जैसे कि लोमड़ी। लोमड़ी खुद का शिकार करने में बड़ा आलस करता है, इसलिए वो हमेशा दूसरों के शिकार पर नजर रखता है और उन्हें उल्लू बनाकर उनका शिकार लेकर भाग जाता है और मजे से अकेले वो शिकार चट कर जाता है। एक बार ऐसे ही लोमड़ी को भूख लगती है और वह जंगल में खाना ढूंढता रहता है। तभी उसकी नजर एक कौवे पर जाती है, जो पेड़ पर एक मांस का टुकड़ा अपने मुंह में पकड़कर खाने वाला होता है। लोमड़ी उसे कहता है,
अरे वाह कौवे भाई, मैंने तुम्हारे बारे में कुछ सुना है।
क्या सुना है लोमड़ी भाई?
अरे यही कि तुम बड़ा ही सुरीला गाते हो। एक बार मुझे भी सुनाओ ना अपना गाना।
ऐसा कहते ही कौवा गाना गाने के लिए अपना मुंह खोलता है और उसके मुंह से वो मांस का टुकड़ा गिर जाता है। लोमड़ी वो टुकड़ा उठाकर भाग जाता है और बेचारा कौवा गाना गाते ही रहता है। थोड़ी देर के बाद उसे लोमड़ी की चाल का पता चलता है। फिर ऐसे ही एक दिन लोमड़ी एक तेंदुए को शिकार को ले जाते हुए देखता है। उसका शिकार देखकर लोमड़ी सोचता है,
अरे वाह, इस तेंदुए ने तो बहुत ही बढ़िया शिकार किया है। इसका शिकार हथियाना पड़ेगा, लेकिन क्या करूं?
ऐसा सोचकर लोमड़ी उस तेंदुए के पास जाता है और उसे कहता है,
अरे तेंदुए जी, आपके बारे में मैंने कुछ सुना है।
अच्छा, क्या सुना है, जरा बताओ।
यही कि आप बहुत ही बहादुर हो, लेकिन पेड़ पर चढ़ने से डरते हो।
क्या कहा? मैं और डरता हूँ? किसने कहा ऐसा, बताओ तो।
चलिए छोड़िए, वो ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है तेंदुए जी। आप मेरे सामने ही चढ़कर दिखाओगे तो मैं मान जाऊंगा कि आप पेड़ पर चढ़ने से डरते नहीं।
ठीक है, मैं अभी तुम्हारे सामने पेड़ पर चढ़कर दिखाता हूँ। लोमड़ी की बातों में आकर वो तेंदुआ अपने शिकार को छोड़कर पेड़ पर चढ़ने लगता है। वो जैसे ही बहुत ऊपर पहुंचता है, लोमड़ी उसका शिकार लेकर तेजी से भाग जाता है। ये देखकर तेंदुआ ऊपर से ही चिल्लाने लगता है, अरे धोखेबाज लोमड़ी, मुझे उल्लू बनाया, रुक जा, मेरा शिकार मुझे वापस दे दे। लेकिन लोमड़ी कहाँ रुकने वाला था। वो तेंदुए का शिकार लेकर बहुत दूर भाग जाता है और अकेले ही बैठकर उस शिकार का लुत्फ उठाता है। लेकिन कुछ दिनों के बाद सभी जानवर होशियार होकर लोमड़ी की बात सुनते ही नहीं और उसके जाल में नहीं फंसते, जिस वजह से लोमड़ी को खाना नहीं मिल पाता और लोमड़ी दिन ब दिन कमजोर होता जाता है। अब उसे कुछ तो करना होगा, वरना वो भूखा मर जाता। ये सोचकर वो एक प्लान करता है और जाकर शेर से मिलकर कहता है,
शेर महाराज की जय हो। आप कैसे हो शेर महाराज?
अरे लोमड़ी, तेरी इतनी हिम्मत कि तू मेरे सामने आकर बात कर रहा है।
<laughs> महाराज, अब आप ही बताइए, वक्त ही ऐसा है कि क्या करे कुछ समझ नहीं आ रहा। इसलिए मैं सोच रहा था कि आपको मेरा प्लान बता दूँ।
अरे तू क्या प्लान बताएगा लोमड़ी? मुझे सब पता है कि तू दूसरे का शिकार छीन के खाता है।
ओहो, अच्छा अच्छा। <laughs> वो तो पुरानी बात हो गई महाराज। इसलिए तो मैं एक नया प्लान लेकर आपके पास आया हूँ, जिससे आपको भी कभी शिकार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और खाना आपके सामने रहेगा।
अच्छा, वो कैसे लोमड़ी?
महाराज, मैं शिकार को लेकर आपके पास धोखे से लेकर आता हूँ और आप उसका शिकार करके थोड़ा मुझे दे दीजिएगा। क्या कहते हो? <laughs>
ठीक है लोमड़ी, तो जा फिर किसी अच्छे से शिकार को लेकर आ। मेरा लंच करने का वक्त हो गया है।
ये बात कहकर लोमड़ी जंगल में शिकार ढूंढते रहता है कि तभी उसे एक हिरन घास खाते हुए एक जगह दिखता है। लोमड़ी उस हिरन के पास जाता है और उसे कहता है,
अरे रे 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 हिरन, ये क्या खा रहे हो? बेकार सी घास। अरे मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें एक खेत दिखाता हूँ जहाँ पर ढेर सारे मीठे गन्ने और कॉर्न है। अच्छा, क्या तुम सच कह रहे हो? लो, झूठ तो मैं कभी बोलता ही नहीं।
बेचारा हिरन लोमड़ी के साथ जाता है और उधर घात लगाए बैठा शेर हिरन पर हमला करके उसे मार डालता है और फिर शेर और लोमड़ी मिलकर उस हिरन को खा जाते हैं। लोमड़ी का ये प्लान शेर को भी अब अच्छा लगने लगता है। ऐसा करते करते लोमड़ी कई सारे जानवरों को बेवकूफ़ बनाता है और शेर के हाथों शिकार करवाकर उसे खा जाते हैं। लेकिन ये सब करते हुए एक बंदर पेड़ से देखता रहता है और वो अपने जंगली साथियों के साथ मीटिंग करता है और लोमड़ी को सबक सिखाने का प्लान बनाते हैं। प्लान के मुताबिक एक दिन बंदर एक सुरंग बनाता है और उसमें एक अपने दोस्त बकरी को खड़ा करता है और खुद जाकर लोमड़ी से कहता है,
अरे लोमड़ी भाई, मेरी मदद कीजिए, मेरा एक बकरी दोस्त एक सुरंग में फंस गया है। आप प्लीज़ मेरे साथ चलो और उसे बाहर निकालने में मेरी मदद करो।
बंदर की ये बात सुनकर लोमड़ी मन में ही सोचता है कि ये तो खुद एक शिकार उसके हाथ आया है और शेर को देखकर शेर और भी खुश हो जाएगा, इसलिए वो तैयार हो जाता है। वो कहता है,
अच्छा ठीक है, मुझे मदद करना बहुत पसंद है, मैं ज़रूर आऊँगा।
ये कहकर दोनों उस सुरंग की तरफ़ जाते हैं और जैसे ही लोमड़ी उस सुरंग में घुसता है, बंदर इस तरफ़ से सुरंग को बंद कर देता है और वो बकरी दूसरी तरफ़ से बाहर भागकर निकल जाती है। उधर से एक हाथी बड़ा सा पत्थर लेकर उस सुरंग को बंद कर देता है। लोमड़ी जोरों से चिल्लाने लगता है और तड़प तड़प कर वही मर जाता है। इस तरह से सारे जानवर मिलकर उस चतुर लोमड़ी को सबक सिखाते हैं।
कौवे का सुझाव। एक बार एक बड़ा जंगल था। वहाँ विभिन्न प्रकार के पेड़ और हरियाली थी। वहाँ कई प्रकार के जानवर रहते थे। शेर सभी जानवरों का राजा था। कुछ दिनों के बाद गर्मियों का मौसम आया और धीरे-धीरे जंगल सूख गया। इस बीच गर्मियों के कारण जंगल में एक कुएँ का पानी आधा हो गया, जिसकी वजह से पानी मिलना कठिन हो गया। इससे पहले पानी का कुआँ पानी से भरा हुआ था और जानवरों के लिए पानी मिलना बहुत ही आसान था। राजा शेर ने ये देखा और एक पेड़ के नीचे बैठकर सोचने लगा कि इस पानी की समस्या को कैसे हल किया जाए। तभी वहाँ पर एक कौवा आया। वो अपने दोस्त को पुकार रहा था। राजा शेर ने वो सुना और कहा,
अरे क्यों? तुम ऐसे क्यों चिल्ला रहे हो? मैं एक विषय पर सोच रहा हूँ। एक गंभीर समस्या तुम्हारी आवाज़ से मैं अपनी सोच से भटक रहा हूँ।
मुझे माफ़ कर दो राजा जी, मैं यहाँ अपने मित्र को खोज रहा हूँ।
ठीक है, यहाँ से चले जाओ, तुम्हारे दोस्त यहाँ नहीं है।
ठीक है राजा जी, पर एक बात है, आप जो विषय सोच रहे हैं बस वो मुझे बता दो, मैं भी उसके बारे में सोचूँगा।
क्या तुम भी सोचेंगे? कोई विषय नहीं है, तुम उस विषय में कुछ नहीं कर सकते।
मैं अपने सबसे अच्छे राजा शेर की मदद करने की कोशिश करूँगा, बस मुझे बताओ आपकी समस्या क्या है। तब शेर ने कौवे से कहा,
इस जंगल में केवल एक कुआँ है। जैसा कि यहाँ गर्मी का मौसम है, कुएँ में पानी आधा हो गया है, इसलिए सभी जानवर संघर्ष कर रहे हैं अपनी प्यास मिटाने के लिए।
ओ, क्या ये बड़ी समस्या है राजा शेर? इसी तरह शेर और कौवा समस्या के विषय पर सोचने लगे। कौवे को एक विचार आया और उसने कहा, राजा जी, मुझे एक विचार आया है।
सच में? वह क्या है?
ये इतना आसान है राजा जी। उस कुएँ के पानी को ऊपर लाने के लिए हमें एक बड़े लंबी लटकती वाली जड़ का बरगद का पेड़ चाहिए। फिर हमें बड़ी पत्तियाँ चाहिए जो एक गोल की तरह मोड़ी जा सकती है और वह लटकती हुई जड़ की मदद के साथ उस पत्ती को छोड़ दे, जिसमें पानी भर जाएगा उन पत्तियों में जिन्हें हम बाहर निकाल सकते हैं, जिससे हम अपनी प्यास बुझा सकते हैं। कौवे द्वारा दिए गए सुझाव के अनुसार शेर बहुत खुश हो गया कि बहुत ही जल्दी उसकी समस्या हल हो गई थी। शेर ने कौवे से कहा,
मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ।
शेर के शब्दों से कौवा इतना खुश हुआ कि राजा शेर को कौवे का सुझाव पसंद आया। तब शेर ने कहा,
तुरंत मैं वही करूँगा जो तुमने बताया और सभी जानवरों की प्यास को साफ़ कर दूँगा।
बाद में शेर और कौवा कुएँ के पास गए। तभी एक हाथी, एक भालू और एक बंदर भी वहाँ पहुँचे। शेर ने उनसे कहा,
मित्रों देखो, इस कौवे ने एक अच्छा सुझाव दिया है जिससे हमारे पानी की समस्या को दूर कर सकता है। यदि हम ऐसा करें तो हमारे पास पानी हो सकता है। पानी गहरा होता है। अरे बंदर, तुम जाओ और एक लंबी लटकी हुई जड़ लाओ एक बरगद के पेड़ से।
ठीक है राजा शेर।
अरे हाथी, तुम जाओ और एक बड़ा पत्ता लाओ। ठीक है राजा जी।
फिर बंदर बरगद के पेड़ के पास गया और लंबी लटकती जड़ लाया। हाथी गया केले के पेड़ के पास और अपनी सूंड से एक बड़ा पत्ता लाया। फिर शेर ने पत्ती को एक गोल टोकरी की तरह मोड़ दिया और उस पत्ते को एक के ऊपर एक कर दिया। फिर शेर लटकते हुए जड़ की मदद से पत्ती को अच्छी तरह से छोड़ देता है। पत्ते की मदद से शेर ने पानी ऊपर खींच लिया। इस प्रकार शेर ने पानी पिलाया और उन जानवरों की प्यास बुझाई।
क्या आपने सुना कि किस तरह कौवे ने सभी जानवरों की प्यास बुझाई? इस कहानी का नैतिक कोई किसी से कम नहीं है। आपको इस कहानी का जो भी पहलू पसंद आया हो वो नीचे कमेंट करना ना भूले। धन्यवाद।